नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी फीमेल हथेली, अब महिला जातिका है और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विवेचना के लिए आ रखी है। सबसे पहले देखें तो एक खूबसूरत तरीके से आपकी हथेली की आकृति बनी हुई दिखाई दे रही है, जो पूरी तरह से आयताकार है। और हथेली की जो श्रेणी होती है, जिसको कोटि कहते हैं, श्रेणी, उसमें जो आयताकार हथेली होती है इसको बड़ा श्रेष्ठ माना गया है, बहुत उच्च कोटि की हथेली ऐसी मानी गई है। अब इन हथेली के कारण कुछ चीजें कुदरती तौर पे आपके जीवन में बनी रहेंगी और हमेशा रहेंगी। एक तो कहीं ना कहीं एक रिसर्च वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा। रिसर्च की जो अनुसंधान की जो एक्सप्लोरिंग की जो भावना है, ये आपके अंदर हमेशा बनी रहेगी। दूसरी बात है कि कहीं ना कहीं जिज्ञासु प्रवृत्ति वाला व्यक्तित्व बना रहेगा, एनालिटिकल किस्म का। तीसरी बात है, अगर हम करियर का मामला देखते हैं तो आप ऐसे करियर में ज़्यादा तरक्की पाएंगे, ज़्यादा कामयाबी हासिल होगी जिस कार्य में मस्तिष्क का बहुत ज़्यादा प्रभाव होता है, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत कम होती है, या जिस करियर में बोलने से बहुत ज़्यादा काम चलता है, ऐसा करियर आपके लिए बहुत ज़्यादा सुटेबल रहेगा, तरक्की देने वाला रहेगा और उन्नति भी आप खूब करेंगे। दूसरी और तीसरी चीज़ देखते हैं, यहाँ पे हथेली की जो आभा है बहुत खूबसूरत है, आंखों को सुकून दे रही है। इसका मतलब है अभी ग्रहों की वजह से और हस्त की रेखाओं की वजह से मामला जरूर गड़बड़ है, लेकिन यकीन मानिएगा चार वर्ष के बाद अपने को देखिएगा, अगर आप ठीक चार चौथे वर्ष के बाद से, मानी पैंतीसवें वर्ष के मिडिल से, जब पैंतीसवां वर्ष आपको लग जाएगा और उसका छः महीने गुजर जाएंगे, सातवें महीने से आप देखेंगे आपके जीवन में अनायास ही चीज़ें बदलनी शुरू हो जाएंगी पूरी तरह से। और यकीन मानिए अभी तो एक डेढ़ वर्ष से ही चीज़ें बहुत अच्छी होने बैठ जाएंगी, लेकिन जो वास्तविक रूप है यहाँ पे पैंतीसवें वर्ष के मिडिल से पूरा भाग्योदय यहाँ पे दिखाई दे रहा है एक्चुअल रूप में, तो भाग्योदय बहुत अच्छा है। फिर 41 ईयर से आपके जीवन में और बड़ा बदलाव दिखाई दे रहा है। फिर 45वें वर्ष से उससे भी बड़ा बदलाव दिखाई दे रहा है और फिर बुढ़ापा भी आपका शानदार दिखाई दे रहा है। हाँ, अभी कठिनाइयां हैं और इन कठिनाइयों का आपको सामना करना पड़ेगा।
अब यहाँ पे एक चीज देखते हैं, ये चीज हमने देख ली है, ये आपका भाग्य स्थान है और भाग्य स्थान मनी शनि का पर्वत, और उस पे जो फिंगर है ये इस तरह से जा रही है और इसका जो टिप है ये इस तरह से झुक रहा है और इस उंगली की तरफ, रिंग फिंगर की तरफ, मिडिल फिंगर का टिप रिंग फिंगर की तरफ झुकता हुआ दिखाई दे रहा, कर्व ले रहा है, ठीक है ना। इसका मतलब है जीवन में एक चीज जरूर रहेगी, बहुत ज़्यादा मेहनत और बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। और कई बार दौड़ा धूपी का काम भी आपको करना पड़ेगा। अब एक और चीज़ दिख रही है, दो चीज़ें, उन पे भी चलते हैं, फिर आपके जो है सवाल लेते हैं। यहाँ देखेंगे ये आपकी मस्तिष्क रेखा है, यहाँ ये देख रहे हैं आप, ये है आपकी मस्तिष्क रेखा और चंद्रमा का इस पे प्रभाव पड़ रहा है नीचे से। जब चंद्रमा का इस पे प्रभाव पड़ता है तो इस अवस्था में व्यक्ति बहुत ज़्यादा सोचना शुरू कर लेता है, दिन रात सोचता ही रहता है, कल्पना ही करता रहता है और मन की एकाग्रता भंग हो जाती है। लेकिन एक समय जीवन में ऐसा आता है जब भाग्योदय होता है, जैसा आपका पैंतीसवें वर्ष से है, तो व्यक्ति बहुत बड़ी, जिसको कहते हैं श्रेष्ठ सफलता, वो हासिल करता है। लेकिन कल्पना शक्ति फिर भी व्यक्ति की बहुत तीव्र रहती है, ये दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे देखिएगा ये क्या है, मस्तिष्क रेखा जो है गैप दे रही है यहाँ पे। जब इस प्रकार की गैप देती है मस्तिष्क रेखा तो ऐसी रेखा मानसिक अवसाद को दिखाती है। मन एक जगह पर टिकता नहीं है और भ्रम की स्थितियों को दिखाती है। एक कदम आगे बढ़ेंगे तो दो कदम पीछे जाएँगे और नियमों का पालन नहीं कर सकता है ऐसे में व्यक्ति। जीवन में धन तो आता है, लेकिन संघर्ष के बाद ऐसे लोगों के पास धन आता है और ये लोग बहुत भावुक भी होते हैं, भावुक बहुत ज़्यादा ये लोग होते हैं और ऐसे लोगों का स्नायु तंत्र कमज़ोर होता है। और एक बात जीवन में ध्यान रखना, उधार धन का लेन देन करने से बचना है आपको, ठीक है ना। अब यहाँ पे देखेंगे तो ये शनि ग्रह के नीचे जो है गैप दिखाई दे रहा है। ज़्यादातर ऐसे में मामले में 24 साल के उम्र के आसपास वाहन चलाने से ऐसे लोगों को बचना चाहिए, ये दुर्घटना को दिखाता है। या छोटी, अगर छोटी मोटी शारीरिक कष्ट हो रहा है तो डॉक्टरी इलाज करना चाहिए, नहीं तो बड़ा शारीरिक कष्ट को इंगित करता है। और कभी भी ऐसे लोगों को पार्टनरशिप में काम नहीं करना चाहिए। ऐसे जातकों को पार्टनरशिप से कहीं ना कहीं तनाव होता है, धन का नुकसान होता है और कर्ज के लेन देन से भी आपको बड़ा बचा के अपने को चलना चाहिए। ये आपकी हथेली की मस्तिष्क रेखा है, ठीक है ना। अब और चीज़ें साथ-साथ में बताते जाऊंगा, आपके सवाल ले लेता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले आपने सवाल लिखा है, संतति टिकने में कठिनाई हो रही है आपको, और उसका कारण क्या है ये आप जानना चाहते हैं, और कब वो जो है चीज़ें ठीक होंगी उसको आप जानना चाहते हैं। यहाँ पे देखिएगा क्यों हो रही है। ये आपकी जो है इंडेक्स की फिंगर है और उसके नीचे का भाग देखेंगे तो ये बृहस्पति का पर्वत है, गुरु का पर्वत। यहाँ पे गुरु का पर्वत पूरी तरह से जो है शनि की तरफ झुक रहा है। जब ये शनि की तरफ झुकता है तो परिवार को लेकर चिंताएं देता है, काफ़ी ज़्यादा चिंता होती है और ये मानसिक अवसाद को और ज़्यादा बढ़ा लेता है, ठीक है ना। तो ऐसी स्थिति में और जब चंद्रमा भी खराब हो तो व्यक्ति का जो हार्मोनल सिस्टम है वो भी ठीक नहीं रहता है। और जब यहाँ पे इस प्रकार का जो है जाल बन जाए तो कहीं ना कहीं जीवन में दिक्कतों को देता है, स्वास्थ्य को लेके, और संतति के मामले में बड़ी परेशानी होती है। संतान को लेके चिंताएं आ जाती है, दिक्कतें बढ़ जाती हैं, पूजा पाठ कितना भी करो इष्ट कृपा नहीं हो पाती है। कई बार ऐसी स्थिति में घर के जो बुजुर्ग होते हैं उनसे संबंध खराब होने शुरू हो जाते हैं, या बुजुर्गों की, की वजह से भी जीवन में परेशानी आनी शुरू हो जाती है, तरक्की नहीं मिल पाती है, चाहे लाख प्रयास करे व्यक्ति बस गुजारा करता रहता है। इनकम कई बार बढ़ सकती है ऐसे लोगों की, लेकिन उस लेवल को पार करके दूसरे ऑर्बिट में नहीं जा पाता है। ये कहीं ना कहीं व्यक्ति के जीवन से खुशहाली निकाल लेता है। तो संतति टिकने न टिकने का मुख्य कारण आपका बृहस्पति और चंद्रमा है। इस बृहस्पति और चंद्रमा को आपको ठीक करना है। क्या करेंगे इसको ठीक करने के लिए? उपाय तो मैं आपको व्हाट्सएप पे दे दूंगा, ठीक है ना, लेकिन एक काम यहीं पे बता लेता हूँ। किसी भी बृहस्पतिवार को, किसी भी बृहस्पतिवार को या उससे पहले ले आए, लेकिन करना बृहस्पतिवार को है। किसी भी दिन आप दुकान से खादी वस्त्र, पीली धोती हो, अच्छी क्वालिटी की हो, बढ़िया हो, और पीला कुर्ता हो, उसको घर ले आए और उसके बीच में पीला लिफाफे में अपने सामर्थ्य के अनुसार दक्षिणा रखें और अपने कुल पुरोहित को बृहस्पतिवार को दें।
या जिसको आप गुरु मानते हो, लेकिन ब्राह्मण होना चाहिए, या तो जो आपके घर में पूजा पाठ करने आते हैं, लेकिन ब्राह्मण होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें। उनको दान करें और उनके चरणों में पूरी तरह से अपने मस्तिष्क उनके चरणों में लगना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिए। उनको कहना भाई हमें किसी ने बताया है। कई लोग जो है अपने पैरों को नहीं छूने देते हैं, लेकिन पूरा मस्तक गुरु के चरणों में जो है लगाना है और उनको कहना कि आप मेरे ब्रह्मरंध्र में, जहाँ पे आदमी लोग देखे होंगे अपनी चोटें रखते हैं ना, वहाँ पे अपने हाथ का मध्य भाग रखें और आशीर्वाद दें, पुत्रवान भव, यशस्वी भव, इस प्रकार का आशीर्वाद दें। तो वो आशीर्वाद आपको लेना है। अगर पंडित को दान करने के बाद खाना भी खिलाएं तो ये और भी अच्छा रहेगा और अपने हाथ का बनाया हुआ, ठीक है ना, घर में जो आ, काम करने वाले सहयोगी रहते हैं उनको न स्वयं का बनाया हुआ अगर खाना खिला दें, एक ही बार करना है, तो यकीनन मानिएगा आपको बहुत बड़ा लाभ होगा और जो भी कष्ट है आपके ने वो गुरु के चरणों में चले जाएंगे। इस बात का ध्यान रखना, आप यकीन मानिएगा आपको बड़ा फायदा होगा, चिंताएं मिट जाएंगी, ये निश्चित है। दूसरा क्या करना है आपने कि रोज सुबह नियम बनाना है कि दिव्य सूर्य क्रिया मैं दे रहा हूं, कम से कम तीन महीने तक जरूर करना है। और एक दिव्य योग ध्यान क्रिया एक प्रकार का प्राणायाम है, वो दे रहा हूं, वो जरूर करना है। और बृहस्पति का मैं उपाय दे रहा हूं, उस बृहस्पति का उपाय को आप जरूर करें। तो निश्चित तौर पे चाहे यहाँ पे देखूं मैं, चाहे यहाँ पे देखूं, संतान के बहुत अच्छे योग हैं, कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। ठीक, तो ये कर लीजिएगा। दूसरा, आप प्रश्न लिखती हैं, जीवन में शिक्षा बहुत अच्छी मिली है आपको, लेकिन शिक्षा अच्छी मिलने के बावजूद करियर में अभी भी आप सेटल नहीं हो पाई हैं, निश्चित तौर पे नहीं हो पाई है। क्यों नहीं हो पाई है? एक तो आपकी करियर और जो धन की रेखा है वो बहुत ज़्यादा शिथिल अवस्था में है, मृत अवस्था में है। तो जो करियर का मामला है और धन का मामला हो वो अस्थायित्व तो स्थिति में नहीं आ रहा है। ये ठीक पैंतीसवें वर्ष में जाके अपने पूर्ण रूप में आ रहा है। तो पैंतीसवें वर्ष से आपका करियर पूरी तरह से शानदार स्थिति में आना शुरू हो जाएगा और धन की स्थिति बेहतरीन होनी शुरू हो जाएगी और भाग्य का जो साथ है वो मिलना बहुत अच्छा हो जाएगा, ये निश्चित है।
और दूसरा है, जब बृहस्पति इस प्रकार से हो, आपने कहा ना बहुत अच्छी शिक्षा है लेकिन करियर में सेटलमेंट नहीं हो पा रहा है, तो मैं पहले भी हर वीडियो में बताता हूँ, जब बृहस्पति खराब होता है तो आपके अंदर चाहे कितना भी अच्छा ज्ञान हो, कितनी भी अच्छी नॉलेज हो, उसको इम्प्लीमेंट करने के लिए प्लेटफॉर्म नहीं मिल पाता है। अगर बाई चांस मिल भी गया तो व्यक्ति उस प्लेटफॉर्म को सही तरीके से यूज नहीं कर पाता है। जब बृहस्पति खराब हो व्यक्ति के जीवन में इस प्रकार से हो, तो व्यक्ति का जो वैवाहिक जीवन है उस जीवन का चरम सुख का भोग नहीं प्राप्त कर पाता है और संतान को लेके चिंताएँ रहती हैं, धन को लेके परेशानियाँ रहती हैं और सभी प्रकार के जो वास्तविक सुख हैं उन सुखों में ये कमी देता है। और ऐसे लोगों को समय पे गुरु नहीं मिलता है। गुरु का मतलब शिक्षक, जो शिक्षा दे या सही दिशा दिखा दिखाए। और कहीं ना कहीं जीवन में ऐसे में बड़ा संघर्ष करना पड़ता है। और कभी-कभी आपने देखा होगा ऐसा व्यक्ति, चाहे महिला हो पुरुष हो, अपने आप को अकेला महसूस करते हैं। तो ये यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और ऐसा गुरु व्यक्ति के जीवन से खुशहाली निकाल लेता है, व्यक्ति को शिथिल कर लेता है। इसका कारण यह है। ठीक, अब आप लिखते हैं, क्या सरकारी नौकरी के लिए प्रयास करना चाहिए या खुद का बिजनेस होना ज़्यादा फायदेमंद होगा? देखिएगा, यहाँ पे हथेली की जो आकृति है उसके हिसाब से निश्चित रूप से आपको सरकारी के लिए प्रयास करना चाहिए, लेकिन और कोई भी योग नहीं बन रहा है जो सरकारी सफलता दिलाए, तो एक योग से कुछ नहीं होता है। हाँ, व्यापार अगर करें लेकिन साझेदारी में ना करें तो लाभ होगा, लेकिन सबसे अच्छा लाभ आपको चाहे नौकरी करो आप प्राइवेट, चाहे आप व्यापार करो, आपको पैंतीसवें वर्ष से ही लाभ होगा। आप पैंतीसवें वर्ष से पहले आप जो है प्राइवेट नौकरी कर ले तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अभी व्यापार में या सरकारी क्षेत्र में जाने की ना सोचे, प्राइवेट क्षेत्र में जो है करें तो लाभ होगा। ठीक है ना। अब आपने चौथा प्रश्न लिखा है, क्या टीचिंग लाइन के बारे में सोचना चाहिए? ज़रूर सोचना चाहिए, लेकिन जब तक गुरु अपनी अच्छी अवस्था में नहीं आता हो, हथेली में, मैं जो है जन्मपत्री या किसी अन्य चीज़ विधा की बात नहीं कर रहा हूँ। विद्याएँ बहुत हैं, विधाएँ बहुत हैं ज्योतिष की, लेकिन मैं हस्तरेखा की बात कर रहा हूँ। जब हथेली में गुरु अनबैलेंस हो तो चाहे शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे इंजीनियरिंग का क्षेत्र हो, चाहे चिकित्सा का क्षेत्र हो, चाहे मैनेजमेंट का क्षेत्र हो, चाहे वाणिज्य का क्षेत्र हो, चाहे कानून का क्षेत्र हो, चाहे राजनीति का क्षेत्र हो, इन क्षेत्रों में आशा के अनुरूप परिणाम नहीं मिल पाते हैं। ठीक, तो आपको अगर टीचिंग लाइन में जाना है, अपने बृहस्पति को मजबूत करके चलना है। खुद का घर कब लेना उचित हो, उचित रहेगा। देखिएगा, अभी कम से कम आप 18 महीने तक रुक जाएं, उसके बाद अगर आप अपना घर लेते हैं तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा, ये निश्चित है। अब आप लिखते हैं धार्मिक लगन अच्छा है, वो तो दिख रहा है, पर आध्यात्मिक उन्नति के लिए सलाह दें। देखिएगा, आपके जो इष्ट देव हैं, सबसे पहले मैं उनको बता दूं वो कौन है। यहाँ पे देखेंगे ये आपकी जीवन की रेखा है, ये आपके मस्तिष्क की रेखा है और यहाँ से निकलती हुई करियर और धन की रेखा है, ये आपकी जीव जो है हृदय रेखा है। इनके अनुसार एक बहुत ही जो है अनबैलेंस है, लेकिन एम का अक्षर है। इसका मतलब यही है कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत हैं, जिनसे आपका शरीर बना है, फाइव एलिमेंट, जो आपके पांच ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्म इंद्रियां हैं, पंच महाकोश हैं, अष्टाचक्र हैं और नवद्वार हैं, उनके अनुसार देखें तो भगवान शिव देवों के भी जो देव हैं, भगवान शंकर, वो आपके जो है इष्ट देव है। तो इनकी शरणागति आपको जाना है भगवान शिव की। और मैं बता दूंगा क्या करना है आपने उनके लिए, यकीन मानिएगा आपको बहुत बड़ा लाभ होगा और आध्यात्मिक जो उन्नति है वो शिखर पे पहुंचेगी। ये आपके सवाल थे। अब चलते हैं पुनः कुछ और विश्लेषण आपकी हथेली का देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे तो अंगूठा बहुत शानदार है आपका, एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी हुई है और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील है। यहाँ पे देखेंगे जौ का आकार बना हुआ है। जब यहाँ पे जौ का आकार हो, बेहतरीन स्थिति का हो और यहाँ पे दो लाइनें हो, तो ऐसे लोगों का अपने जीवन काल में अपना घर का सुख मिलता ही मिलता है। और जीवन में जब भाग्योदय होता है अन्य रेखाओं को देख के, तो ऐसे लोग भगवान की कृपा बहुत अच्छी होती है, लोगों का सहयोग मिलता है और कहीं ना कहीं व्यक्ति का कोई काम नहीं रुकता, कहीं ना कहीं से व्यवस्थाएं बन जाती हैं, व्यक्ति का काम चल जाता है। ये इन स्थितियों को दिखाता है। ये रेखा हो तो ये व्यक्ति के अंदर साहस को देती है और व्यक्ति किसी भी परिस्थिति हो, में हो, जीवन में जीत हासिल करता है। ये इन चीज़ों को दिखाता है। यहाँ पे देखेंगे तो ये पूरी तरह से झुक रखी है, यकीन मानिएगा, ये बता रही है कि धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी हैं और ईश्वर में विश्वास भी है और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना भी है। ये यहाँ पे कहीं ना कहीं इस तरह से झुक रही है और इसकी तरफ। तो व्यक्ति के अंदर व्यापार के गुण बहुत अच्छे रहते हैं। जरूरी नहीं व्यापारी हो, लेकिन सबको साथ लेके चलना, अपनी बातों को बेहतरीन तरीके से रखना, ये इस चीज़ को देता है। यहाँ पे देखेंगे तो हृदय रेखा कहीं ना कहीं देवगुरु बृहस्पति से मिल रही है। पैंतीसवें वर्ष से ऐसा समय आ रहा है, चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे। मस्तिष्क रेखा के बारे में हमने सबसे पहले बता दिया है। जीवन की रेखा बहुत अच्छी है, परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और बहुत केयरिंग वाला व्यक्तित्व आपका रहेगा। एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, फिर ऐसा है, एक रेखा इस तरह से जाती हुई दिखाई दे रही है, फिर ये बनते हुए यहाँ पे दिख रहे हैं। दो दो मछलियाँ हैं। इसका मतलब है जीवन में अच्छी यात्राएँ भी होंगी, धर्म में, अध्यात्म में बहुत अच्छी रुचि भी रहेगी और कहीं ना कहीं जो है इसकी नॉलेज भी जीवन में बहुत अच्छी रहेगी। यहाँ पे करियर और धन की रेखा बहुत अच्छी नहीं है, तो अभी करियर में और धन के मामले में थोड़ा चीज़ें उतार चढ़ाव पे रहेंगी, ये दिखाई दे रहा है। यहाँ पे अगर केतु की लकीरें देखें तो बहुत अच्छा इसको नहीं कहा जाएगा, लेकिन उदयमान स्थिति में है तो पैंतीसवें वर्ष से अच्छे फल देते हुए दिखाई दे रहे हैं। वर्टिकल रेखाएँ बहुत अच्छी शुक्र पर्वत पे हैं, तो कार्य के प्रति जुझारूपन देती हुई दिखाई दे रही है। आगे चलकर जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक पूरा नहीं होता तब तक छोड़ेंगे नहीं और जीत हासिल करेंगे। बहुत अच्छा है। शुक्र का पर्वत भी उभरा हुआ है, पीछे की तरफ झुक रहा है। घूमने फिरने की बहुत ज़्यादा शौकीन रहेंगे, आगे चलकर मौका मिलेगा। पर्वत सुंदर है तो अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवार कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा नज़र आ रही हैं। नई चीज़ों के प्रति रुझान रहेगा, खासकर नई प्रकार का फैशन है, नई प्रकार के कपड़े हैं या मार्केट में कोई नई प्रकार की चीज़ें हैं। भौतिक सुख सुविधा की तरफ आपका आकर्षण बहुत ज़्यादा रहेगा। ग्लैमर हो, चमक हो, चकाचौंध हो, लग्जरी हो, अल्ट्रा लग्जरी हो, इसके तरफ। और आगे जाकर ये ग्लैमर भी देगा, चकाचौंध भी देगा, लेकिन ये थर्टी सिक्स ईयर से ग्लैमर देना शुरू कर देगा, चकाचौंध देना शुरू कर लेगा। और कहीं ना कहीं जो है एक जो होता है ना ग्लैमर, एक खिंचाव बेहतरीन उसको देगा। अभी की स्थिति अगर हम यहाँ पे देखते हैं तो जाल बना हुआ है, किसी चीज़ को लेके बहुत ज़्यादा सोच रही हैं, चिंता भी कर रही हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है, परिश्रम कर रही है, लेकिन प्रयास कर रही है, लेकिन परिणाम नहीं मिल पा रहे हैं। अभाव की स्थिति जन्म ले रही है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुखद जीवन है, सुख, सुखद का अनुभव नहीं हो पा रहा है, सुख उस प्रकार से नहीं मिल पा रहा है। निम्न मंगल बहुत बेहतरीन है, लेकिन जाल बना हुआ है। कई बार कंफ्यूजन, उलझन और दुविधा दिखाई दे रही है और निर्णय लेने की ताकत में कमी कर रहा है। दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, जरूर करें, लाभ होगा। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा और जो भी आपसे मिलेगा आगे चलकर ऐसा दिखाई दे रहा है वो कंफर्टेबल फील करेगा। ये यहाँ पे अच्छी स्थिति है। गुरु के बारे में हमने पूरी तरह से बता दिया है। शनि की स्थिति देखें, शनि बहुत अच्छा है करियर के लिए और धन के लिए। आगे जाके इसका बड़ा लाभ आपको दिखाई दे रहा है, जिससे मन प्रसन्न रहेगा और खुशनुमा माहौल बना रहेगा। लेकिन यहाँ पे अगर हम देखें ये थोड़ा उभर रहा है। दिव्य योग ध्यान क्रिया प्राणायाम जरूर करें, इसको उभरने से बचें। गंभीर व्यक्तित्व तो देगा, लेकिन बेवजह की परेशानियां या कोई ना कोई वजह परेशानी का खड़ा करेगा और सुबह उठने में आलस्य देगा। यहाँ पे देखें सूर्य, सूर्य भी अभी अच्छी अवस्था में आगे चल के आ रहा है तो लाभ देने की स्थिति में है। आपका बुध बहुत अच्छा है, लेकिन यहाँ पे वर्तमान में कम से कम छः महीने तक के लिए यहाँ पे जाल बन गया है, तो थोड़ा सा वाणी की जो ताकत है, बोलना कुछ चाहेंगे व्यक्ति कुछ और समझेगा और इससे थोड़ा सा अलग हिसाब हो सकता है। और जो लग्जरी है, जो खुशियाँ हैं जीवन की, उनको थोड़ा सा कम करता हुआ दिखाई दे रहा है। चंद्रमा आपका बहुत अनबैलेंस है, शरीर का हार्मोनल सिस्टम का ध्यान रखिएगा और जो क्रिएटिविटी आपके अंदर है उसका ध्यान रखिएगा। छोटा छोटा उपाय दूंगा, लाभ होगा। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।